भारत के ग्रामीण गाँव कालाकर में हरियाली के बीच बसा एक प्राचीन पुश्तैनी घर था। लीला नामक एक युवा महिला को ये घर अपनी दादी से विरासत में मिला था। चेतावनियों के बावजूद लीला को पुश्तैनी घर की ओर आकर्षित महसूस हुआ और उसने वहाँ जाने का फैसला किया। अंदर जाने पर लीला को एक पुरानी सिलाई मशीन मिली, जो धूल से ढकी हुई थी। जैसे ही उसने इसे साफ किया, अजीबोगरीब घटनाएँ शुरू हुई, टिमटिमाती रोशनी, फुसफुसाहट और कपड़ों की हल्की सरसराहट। अचानक अलौकिक आकृतियाँ प्रकट हुईं। लीला की महिला पूर्वज पारंपरिक पोशाक पहने हुए उसके सामने खड़ी थी। लीला को पता चला कि उसके पूर्वज दुनिया के बीच फंसे हुए थे, अधूरे कामों के कारण आगे नहीं बढ़ पा रहे थे। वे प्यार से बनाए गए सुंदर कपड़ों के लिए तरसते थे। प्रेरित होकर लीला ने अपने पूर्वजों के लिए शानदार वस्त्र बनाने के लिए सिलाई मशीन का उपयोग किया। प्रत्येक सिलाई के साथ माहौल बदल गया। घर प्रेतवाधित से स्वागत करने वाले में बदल गया। कमला ने एक सुंदर साड़ी पहनी थी, उसकी आँखें खुशी से चमक रही थी। तुमने हमें आजाद कर दिया है, लीला। लीला वहीं रुकी रही, अपने पूर्वजों की आत्माओं की देखभाल करती रही। सिलाई मशीन गुनगुनाती रही, ऐसे वस्त्र बनाती रही जो दुनिया के बीच की खाई को पाटते थे। एक दिन लीला के पूर्वज गायब हो गए, उनके कार्य पूरे हो गए, लेकिन घर प्यार और हँसी से भरा रहा। लीला मुस्कुराई, ये जानते हुए कि उसने अपने पूर्वजों को आजाद कर दिया है और अपना उद्देश्य पा लिया है, प्रेम की टांकों के जरिए उनकी कहानियों को जीवित रखना। पैतृक घर आशा का प्रतीक बन गया, जहाँ प्रेम और परंपराएँ आपस में जुड़ी हुई थी।